विश्व क्रिकेट और क्रिकेट प्रेमियों के लिए आज का दिन बड़ा ही खास रहने वाला है। जी हाँ दोस्तों, लगभग 117 दिनों के बाद फिर से मैदान पर क्रिकेट लौट रहा है और हमें बैट और बॉल का संघर्ष देखने को मिलेगा। कोरोना वायरस के कारण क्रिकेट पर लगे ब्रेक के बाद पहला अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट मैच आज खेला जाएगा, जो कि इंग्लैंड और वेस्टइंडीज के बीच में खेला जा रहा है। बारिश के कारण अभी टॉस में देरी हो रही है। लाइव स्टेटस के लिए हमारे साथ आप बने रहें दोस्तों। टॉस में देरी होने के कारण ये मैच थोड़ा लेट से शुरू होगा। यह मार्च के बाद पहला टेस्ट मैच खेला जा रहा है। एलियास बाउंस पर खेला जा रहा यह मैच सिर्फ क्रिकेट ही नहीं, उससे अलग कारणों के कारण भी इतिहास में दर्ज हो जाएगा। दर्शकों के बिना तो ये मैच खेला ही जा रहा है, उसके साथ साथ इस दौरान बीच-बीच में कोरोना वायरस की जांच भी होती रहेगी, साथ ही सोशल डिस्टेंसिंग का पालन भी किया जाएगा। मैच पूरी तरह से बदला हुआ नजर आएगा, क्योंकि विकेट लेने के बाद या फिर फील्ड पर खिलाड़ियों का सेलिब्रेशन भी दूसरे तरीके का होगा। साथ ही साथ ये मैच भविष्य में क्रिकेट के मैच किस तरीके से हो, इसका ब्लूप्रिंट भी होगा। इस सीरीज के लिए चुने हुए कप्तान बेन स्टोक्स ने मंगलवार को प्रेस कॉन्फ्रेंस में भी कहा था कि इस, इस मैच में अगर कोई सी भी चूक होती है तो वो बहुत बड़ी मानी जाएगी। इससे खेल की बहाली पर आगे भी असर पड़ता दिखेगा। दोनों ही टीमें मैच के दौरान ब्लैक लिव्स मैटर का लोगो अपनी कमीज की कॉलर पर लगाएंगे। यहाँ दोस्तों हम आपको बता दें कि वेस्टइंडीज की टीम 9 जून से ही मैनचेस्टर में अपना क्वारंटाइन पूरा कर चुकी है और साथ ही टीम ने भीतर ही अपने दो अभ्यास मैच भी पूरे खेले हैं। बारिश होने के कारण मैदान गीला है, जिसके कारण टॉस में देरी हो रही है। ये मैच कई मायनों में खास है, क्योंकि इस मैच में हमें काफी कुछ बदला बदला दिखने वाला है, क्योंकि टॉस के लिए केवल दोनों कप्तान यानी कि बेन स्टोक्स और जेसन होल्डर मैच रेफरी के साथ बाहर आएंगे। अंपायर या कोई और व्यक्ति उनके साथ नहीं होगा। यहां तक कि टॉस में कोई कैमरा नहीं होगा और ना ही कोई हैंडशेक होगा। अंपायर रिचर्ड इलिंगवर्थ और रिचर्ड कैटलबोरो अपनी गेंद लेकर आएंगे। मैच के दौरान सैनिटाइजर ब्रेक भी होगा। साथ ही साथ दोस्तों आपको यहाँ पर बता दें कि खिलाड़ी आपस में अपने दस्ताने, शर्ट, पानी की बोतल, बैग या स्वेटर साझा नहीं कर सकते। कोई भी बॉल बॉय नहीं होगा और ग्राउंड स्टाफ मैदान पर खिलाड़ियों के 20 मीटर के दायरे में नहीं आएगा। टीम शीट्स डिजिटल होंगी। स्कोरर पेन और पेंसिल आपस में साझा नहीं करेंगे। आईसीसी ने पहले ही गेंद पर लाल के उपयोग पर प्रतिबंध लगा दिया है, यानी कि अब गेंद पर बॉलर या खिलाड़ी थूक का इस्तेमाल नहीं कर सकते। साथ ही साथ अगर ऐसा करते हैं तो पहले दो चेतावनी दी जाएंगी और अगर तीसरी बार भी ऐसा करते हुए पाए जाते हैं तो पांच रन का जुर्माना भी भुगतना पड़ सकता है। कोविड नाइन्टीन महामारी के कारण 15 मार्च 2020 के बाद से ही अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट ठप पड़ा है। आपको हम यहां पर बता दें दोस्तों, इससे पहले आखिरी अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट मैच ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड के बीच सिडनी में खेला गया था।